Hello student, welcome to Swati's classes. आज हम देखेंगे सिक्स स्टैंडर्ड का geography lesson number seven, rocks and types of rocks. इस लेसन के क्वेश्चन एंड आंसर। तो अगर आपने लेसन नहीं देखा होगा तो चैनल पे जाइए, आपको चैनल पे सिक्स स्टैंडर्ड के सारे जो सब्जेक्ट है उनके वीडियोस मिल जाएंगे, जिसमें अगर आप प्लेलिस्ट में जाओगे geography के तो वहाँ पे आपको सेवन स्टैंडर्ड का लेसन भी मिल जाएगा। तो सबसे पहले तो लेसन को पहले अच्छे से समझिए, उसके बाद अगर आप क्वेश्चन आंसर सॉल्व करोगे तो आपको ईजिली सारे के सारे आंसर जो है समझ में आ जाएंगे। तो देखिए क्वेश्चन नंबर वन आपको क्या दिया है, how is sand that flows in a river form. River में जो सैंड बह के आती है वो किस तरीके से आती है। Collect some information about where the sand comes from. और ये जो सैंड रिवर के साथ आती है ये कैसे आती है और फिर कहाँ से आती है, तो उसका आंसर हमें लिखना है। तो जिसमें फर्स्ट पॉइंट आप लिख सकते हो, rocks on higher land get eroded due to the strong current of the streams and they in turn get carried away into the sea. कि जैसे कि नदी जब बहती है या फिर स्ट्रीम्स जो बहते हैं तो उसके साथ साथ क्या होता है कि जो रॉक्स होते हैं, जो हायर लैंड ज़मीन जो होती है वहाँ पे रॉक्स होते हैं तो वो इरोड होते हैं कि करंट बहने के कारण या फिर तेज बहाव हम कह सकते हैं पानी का, जिसके कारण वो ज़मीन जो है पानी के अंदर चली जाती है या फिर जो सॉइल है वो पानी के अंदर चली जाती है और फिर नदी के थ्रू वो कहाँ पे जमा होती है, सी में। सेकेंड पॉइंट हम लिख सकते हो, most of the sand in the river is silt carried by the streams and the weather material from inland rocks transported by the stream. तो सबसे ज़्यादा जो रिवर में मिट्टी आती है, सैंड जो आती है वो किसके कारण आती है, जो स्ट्रीम्स, अ, रिवर में आके मिलती है उनके कारण आता है। और उसके बाद जो मटेरियल होता है जो रॉक्स में होता है, जो पानी के बहाव के कारण रॉक्स के साथ साथ जो मिट्टी होती है, सैंड होता है, सब मटेरियल जो निकलेगा वहाँ से वो ट्रांसपोर्ट होता है किसके थ्रू, स्ट्रीम्स के through. Next is C, the moving of soil and rock with the stream term as erosion can be sum up as the cause of sand formation in a river. और इसी के कारण जो मूव होती है सॉइल या फिर जो रॉक होता है, रॉक का मटेरियल जो होता है वो स्ट्रीम के साथ बह के कहाँ पे आएगा, आगे आगे बहता जाएगा रिवर के साथ साथ। और इसी कारण जहाँ पे रिवर होती है उसका बहाव अगर कम है तो उस जगह पे हम कह सकते हैं कि क्या होगा कि सैंड फॉर्मेशन होता है या फिर सैंड जमा हो जाती है कहाँ पे, नदी में। नेक्स्ट है question number two, which of the following monuments are built in igneous rock. तो इग्नियस रॉक के कारण कौन से यहाँ पे जो मॉन्यूमेंट्स दिए हैं वो बने हुए हैं, जैसे कि ताजमहल है, द रेड फोर्ट है, फोर्ट रायगढ़ है, एलोरा स्कल्पचर है। तो इनमें से कौन सा मॉन्यूमेंट्स है जो कि इग्नियस रॉक से बना हुआ है, तो आंसर आएगा fort Raigarh and Ellora sculpture. तो ये दोनों बने हैं। नेक्स्ट है question number three, find differences between the following pairs. तो सबसे पहले आपको दिया है igneous rock and sedimentary rocks. तो जिसमें फर्स्ट वन आपको दिया है इग्नियस रॉक, तो इसका फर्स्ट पॉइंट क्या आएगा, ये किससे बनते हैं, Igneous rocks are rocks formed by cooling and solidifying of molten materials. तो जो मोल्टन मटेरियल्स हम कह सकते हैं कि, अ, क्या होता है, जैसे कि लावा वगैरह निकलता है या फिर ज्वालामुखी फूटने के बाद जो होता है क्या होगा कि जो मटेरियल जो मोल्टन फॉर्म में होता है वो मेल्ट हुआ जो मटेरियल वो अगर सॉलिडिफाई होता है, कूल होता है, ठंडा होता है, तो उसके बाद जो रॉक्स बनेंगे वो कौन से होते हैं, इग्नियस रॉक्स होते हैं। और सेडिमेंट्री रॉक्स कौन से होते हैं, तो rocks that are form through deposition and Compaction of sediments, especially rock particles transported by rivers, glaciers, wind etcetera are called sedimentary rocks. तो सेडिमेंट्री का मीनिंग ही क्या होता है? सेडिमेंट्स, जो कि अगर हम देखेंगे कि rocks जो कि डिपोजिशन rocks में होता है या फिर जो सेडिमेंट्स होते हैं, स्पेशली जो rocks किसके साथ, रिवर के साथ बह के आएंगे या फिर जो ग्लेशियर्स होते हैं हवा के साथ जो बह के आएगा, जो सेडिमेंट्स बचेगा उससे जो rocks बनते हैं उन्हें सेडिमेंट्री rocks कहा जाता है। सेकेंड पॉइंट देखेंगे, igneous rocks are hard and homogeneous. तो ये हार्ड होते हैं क्योंकि ये लावा से अगर गर्म जो मटेरियल, मोल्टन मटेरियल से बने होते हैं तो ये हार्ड होते हैं एंड होमोजीनियस होते हैं। और सेडिमेंट्री rocks जो होते हैं ये generally brittle and light weight, brittle means जल्दी से टूटने वाले ऐसे होते हैं और इनका वेट भी कैसे होता है, लाइट होता है। एग्जाम्पल में अगर हम देखेंगे तो इग्नियस रॉक कौन से होते हैं, बेसेल्ट एंड प्यूमिस इसे कहा जाता है। नेक्स्ट सेडिमेंट्री rocks में देखेंगे तो एग्जाम्पल क्या है, sandstone, limestone and shale, ये कुछ एग्जाम्पल्स इसके दिए हुए हैं। तो इस तरीके से डिफरेंसेस आपको देखने हैं। नेक्स्ट है सेडिमेंट्री rocks and metamorphic. तो सेडिमेंट्री के तो ऑलरेडी हमने देख लिए तीन पॉइंट्स। मेटामॉर्फिक के हम देखेंगे कि यहाँ पे क्या दिया है, देखिए कि सेडिमेंट्री जो है वो सेडिमेंट से बनता है या फिर जो रिवर से बचा हुआ पार्टिकल्स जो बह के आते हैं उनके कारण, विंड के कारण बहता, बह के आने वाले जो सेडिमेंट्स होते हैं उनके कारण बनता है। मेटामॉर्फिक रॉक किससे बनते हैं? Rocks are form due to the process of metamorphosis are called metamorphic rocks. और सेकंड पॉइंट यहाँ पे क्या दिया है, metamorphic rocks do not contain fossils. तो इनमें कोई भी फोसाइल्स जो एनिमल्स के कह सकते हैं, प्लांट्स के कह सकते हैं, वो नहीं होते हैं। लेकिन सेडिमेंट्री rocks जो होते हैं उनमें फोसाइल्स हमें मिलेंगे। Third point, sedimentary rocks are brittle and light weight, जैसे हमने देखा। लेकिन मेटामॉर्फिक rocks जो होते हैं हेवी एंड हार्ड होते हैं। और एग्जाम्पल कौन से है इसके, मार्बल है एंड स्लेट है। थर्ड वन आपको दिया है igneous rocks and metamorphic rocks. तो इनके डिफरेंसेस हम देखेंगे। तो इग्नियस rocks का जैसे हमने देखा कि ये मोल्टन मटेरियल होता है जो कि कूल होने के बाद सॉलिडिफाई होगा, उसके बाद ये rocks बनते हैं। मेटामॉर्फिक rocks कैसे बनते हैं, तो rocks form due to the process metamorphosis are called metamorphic rocks. तो मेटामॉर्फोसिस प्रोसेस के कारण जो बनते हैं rocks उन्हें मेटामॉर्फिक rocks कहा जाता है। सेकेंड इग्नियस rocks में क्या देखा था हमने कि rocks ये कैसे होते हैं, हार्ड एंड होमोजेनियस होते हैं। Metamorphic rocks are heavy and hard, ये हेवी एंड हार्ड होते हैं। एग्जाम्पल्स इग्नियस rocks के आएंगे बेसल्ट एंड प्यूमिस। और उसके बाद मेटामॉर्फिक में कौन सा एग्जाम्पल है, नाइस एंड स्लेट आएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर है, which types of rocks are predominantly found at the following location. तो कौन से लोकेशन पे कौन से टाइप्स के rocks मिलते हैं वो हमें लिखना होगा। तो यहाँ पे फर्स्ट लोकेशन दिया है सेंट्रल महाराष्ट्र, जहाँ पे टाइप्स ऑफ rocks कौन से मिलते हैं, बेसल्ट टाइप के मिलते हैं। सेकंड है साउथ कोकण, यहाँ पे लैटराइट एंड ग्रेनाइट के rocks मिलते हैं, टाइप्स ऑफ rocks मिलते हैं। और विदर्भ में बेसल्ट और ग्रेनाइट इस टाइप के rocks मिलते हैं। तो देखिए इस तरीके से आपको यहाँ पे क्वेश्चन एंड आंसर्स दिए थे। तो देखिए स्टूडेंट, I hope आपको समझ में आए होंगे। और अगर आपको कोई भी पॉइंट यहाँ पे समझ में नहीं आता है तो लेसन का जो वीडियो है उसे अच्छे से देखिए, तो आपके जो भी पॉइंट्स यहाँ पे है वो क्लियर हो जाएंगे। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब कर लीजिए और आपके जो फ्रेंड्स होंगे उनके साथ भी शेयर कीजिए।